नमस्कार, आपका स्वागत है। navratri हर प्रकार का सुख देने वाली होती है। माँ की आराधना और उपासना का ये महापर्व लोग बड़ी ही श्रद्धा और भक्ति के साथ मनाते हैं और माँ का आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। navratri में माँ के नौ रूपों की पूजा की जाती है, जिनमें माँ का हर रूप सुंदर तथा विविध प्रकार के लक्षणों से सुशोभित होता है। navratri में माँ किसी न किसी रूप में अपने भक्तों के बीच में रहती है। कोई माँ को पहचान लेता है तो कोई माँ की शक्ति का अनुभव कर लेता है। क्या आपके भी साथ कभी ऐसा हुआ है? navratri में आपने माँ को अपने पास महसूस किया है तो हमें कमेंट में अवश्य बताएं। navratri में माँ के लक्ष्मी स्वरूप की कृपा से हमारे घर में धन की वर्षा होती है। इसके लिए हमें पहले माँ को प्रसन्न करना चाहिए, जो कुछ उपाय का पालन करके हम कर सकते हैं। शास्त्रों में बताए गए कुछ उपाय बड़े ही आसान होते हैं, जिनका पालन करना भी बड़ा ही आसान होता है, लेकिन वे बहुत ही प्रभावशाली होते हैं। आज हम उन्हीं कुछ उपायों के बारे में जानेंगे जिन्हें अपना कर इस navratri में हम माँ को प्रसन्न कर सकते हैं और धन धान्य की प्राप्ति कर सकते हैं। तो चलिए जान लेते हैं। पर उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसी आध्यात्मिक जानकारी वाले वीडियो देखने को मिल सके। साथ ही वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करें। पहली बात, navratri में माँ दुर्गा की उपासना पूरे विधि विधान पूर्वक करने से हम माँ की ही एक रूप धन की देवी maa lakshmi जी को प्रसन्न कर सकते हैं। maa lakshmi जी और स्वच्छता का अटूट नाता है, इसलिए यदि हम maa lakshmi जी की कृपा से अपने घर में धन संपत्ति चाहते हैं तो सबसे पहले अपने घर को स्वच्छ और शुद्ध बनाना जरूरी है। इसलिए navratri में माँ के आगमन के पहले लोग अपने घरों की साफ सफाई करते हैं और माँ का स्वागत करते हैं। दूसरी बात, स्वच्छता रखने के साथ ही आपको अपना घर अशांति और कलह से मुक्त रखना चाहिए। maa lakshmi जी वहीं पर वास करना चाहती है जहां पर अशांति और कलह ना हो, जहां पर नित्य शांतता और परिवार के सदस्यों के बीच में प्रेम हो, वहीं पर maa lakshmi वास करती है। तीसरी बात, शास्त्रों के अनुसार मनुष्य के व्यवहार और आचरण के साथ साथ खान पान को भी त्रिगुणात्मक माना गया है, जिनमें सत्व यानी आनंदी वृत्ति, तमस यानी कि आलस्य तथा रजस यानी कि दुखी वृत्ति। navratri के प्रथम तीन दिन तमस गुण विशेष के माने जाते हैं। इन तीन दिनों में माँ दुर्गा की पूजा की जाती है और तामसी गुणों का समापन किया जाता है। अगले तीन दिन रजस प्रवृत्ति के माने गए हैं, जिन्हें maa lakshmi जी की उपासना के माने जाते हैं। maa lakshmi की आराधना से रजस गुणों में संतुलन किया जाता है और सुख समृद्धि एवं ऐश्वर्य की प्राप्ति की जा सकती है। और आखिरी तीन दिन सत्व प्रवृत्ति के होते हैं, जिनमें माँ सरस्वती की पूजा होती है और सात्विक गुणों में वृद्धि की जाती है। इसलिए maa lakshmi की कृपा प्राप्त करने के लिए navratri के चौथे, पांचवें और छठे दिन में maa lakshmi की उपासना करके माँ को प्रसन्न करना चाहिए। इन दिनों maa lakshmi की उपासना करने से माँ प्रसन्न होती है और हमारे जीवन में सुख समृद्धि आती है। चौथी बात, जप तप और संकल्प ये तीनों किसी भी व्रत और पर्व के प्रमुख नियम होते हैं।
Navratri में माँ दुर्गा के साथ maa lakshmi का भी आवाहन इन तीन बातों को ध्यान में रखकर करे तो माँ हम पर अवश्य कृपा करती है और हमारे घर में पधारती है। पांचवी बात, maa lakshmi जी भगवान श्री हरि विष्णु जी की अर्धांगिनी है और इसलिए वे तभी प्रसन्न होती है जब उनके साथ साथ भगवान श्री हरि विष्णु की आराधना की जाए। इसलिए navratri पर maa lakshmi जी की अकेले पूजा ना करे, बल्कि उनके साथ भगवान विष्णु जी की भी आराधना जरूर करे। माँ की कृपा से आपके घर में धन धान्य की बरसात होगी। तुलसी भी maa lakshmi जी का स्वरूप है, इसलिए navratri में तुलसी की पूजा अवश्य करें। छठी बात, navratri ki puja करते समय शंख की ध्वनि जरूर करनी चाहिए और शंख की पूजा भी आवश्यक है। शंख को maa lakshmi का सहोदर माना गया है, इसलिए शंख की पूजा करने से और शंख की ध्वनि करने से maa lakshmi प्रसन्न होती है और हमारी आर्थिक समस्याओं का समाधान करती है। सातवीं बात, navratri में आने वाले शुक्रवार के दिन किसी भी सौभाग्यवती स्त्री को सुहाग के सामान उपहार देने से maa lakshmi आपके ऊपर प्रसन्न होती है। आठवीं बात, navratri में आने वाले हर शुक्रवार को maa lakshmi जी के मंदिर में जाकर ताजे फूलों का गजरा, चावल, शक्कर, चांदी, सफेद कपड़े, सफेद रंग की वस्तुएं और विशेष रूप से खीर का प्रसाद अर्पण करें। maa lakshmi जी की कृपा हमारे ऊपर होगी और माँ हमें धन धान्य से संपन्न कर देंगी। तो ये थे वो कुछ उपाय जिन्हें अपनाकर navratri में माँ की उपासना कर सकते हैं। अब हम एक ऐसा चमत्कारी उपाय देखेंगे जिसे navratri में करने से maa lakshmi जी हम पर अत्यंत प्रसन्न होंगी। Navratri में माँ का हर रूप प्रबल और शक्तिशाली होता है, इसलिए navratri में माँ के रूप लक्ष्मी जी का प्रभाव अद्भुत और अलौकिक होता है। इसलिए ये एक उपाय करने से हम किसी भी प्रकार की आर्थिक समस्या से मुक्ति पा सकते हैं और हमारे घर में धन की वर्षा होती है। इसके लिए आपको मात्र 11 कौड़ियां, लाल रंग का कपड़ा, हल्दी कुमकुम और अक्षत की आवश्यकता है। navratri के चौथे दिन maa lakshmi की ऐसी फोटो जिसमें वे विष्णु जी के साथ हो, उनके सामने 11 कौड़ियां एक लाल रंग के कपड़े के ऊपर रखे। maa lakshmi जी और श्री विष्णु जी की विधिवत पूजा करें और कौड़ियों पर फूल, हल्दी, कुमकुम और चावल चढ़ाए और ऐसी ही पूजा पांचवें और छठे दिन भी करे। अब सातवें दिन उन कौड़ियों को उसी लाल कपड़े में बांधकर छोटी सी पोटली बनाकर अपनी तिजोरी में और जहां पर आप धन रखते हैं वहां पर रखे तो आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार आता है और साथ ही धन संपत्ति में बढ़ोतरी होती है। अगली navratri तक वह पोटली उसी स्थान पर रहने दे। हर navratri में फिर से नई पोटली बनाए और पहले वाली पोटली को नदी में विसर्जित करे। पूरे वर्ष भर आपकी तिजोरी में धन की कमी नहीं होगी। तो दोस्तों, इस प्रकार से ये उपाय करके आप maa lakshmi को प्रसन्न कर सकते हैं। उम्मीद है ये जानकारी आपके काम आएगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट में जय maa lakshmi, जय माँ दुर्गा, जय माँ सरस्वती अवश्य लिखें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।